जय Maa Baglamukhi. सभी भक्तों को जय माता की। घर में पूजा पाठ करने का साधारण तरीका आज हम आपको बताते हैं। पूजन में देवताओं के सामने धूप दीप अवश्य जलाना चाहिए। देसी घी का दीपक घर में जलाने से घर में सकारात्मक एनर्जी प्रवेश करती है तथा सुगंधित धूप जलाने से देवता प्रसन्न होते हैं। देवताओं के लिए इनको हम जलाते हैं। दीपक को स्वयं कभी नहीं बुझाना चाहिए। फिर भी देवताओं के मस्तक पर हल्दी का, कुमकुम का, चंदन आदि से तिलक करें, चावल लगाएं, फिर उन्हें हार इत्यादि पुष्प आदि चढ़ाएं और उनकी आरती उतारें। नित्य ओम जय जगदीश की आरती करने से घर में सुख शांति का माहौल बना रहता है तथा भगवान विष्णु की कृपा से घर में धन संपदा की कोई कमी नहीं रहती। पूजन में अनामिका उंगली, रिंग फिंगर जिसको कहते हैं, सुगंध, चंदन, कुमकुम, अबीर, गुलाल, हल्दी, मेहंदी देवताओं को इस अनामिका उंगली से लगाना चाहिए। साधारण शब्दों में कहें तो ऐसे साधारण पूजा के तरीके से देवता प्रसन्न होकर आप पर अपनी पूर्ण कृपा दृष्टि बनाएंगे तथा आपकी मनोकामना पूर्ण करेंगे। जय Maa Baglamukhi.